और अब पन्ना से एक अहम खबर है, इसका भी जिक्र कर लिया जाए। पन्ना में कांग्रेस को बड़ा झटका लगा है।
कांग्रेस के जिला उपाध्यक्ष बीजेपी में शामिल हो गए हैं। brijmohan yadav ने बीजेपी का दामन थाम लिया है।
और ना सिर्फ brijmohan yadav बल्कि कई जनपद सदस्यों और ऐसे तकरीबन 500 लोग बीजेपी में शामिल हो गए। पन्ना विधायक की मौजूदगी में बीजेपी की सदस्यता इन्होंने ग्रहण की।
तो बीजेपी में ज्वाइनिंग अभियान लगातार जारी है और बीते दिन भी जब मोहन यादव पहुँचे थे छिंदवाड़ा, तो यहाँ पर भी स्टेज पर आपने देखा होगा कि कई सारे ऐसे कांग्रेस के पार्षद नेता भी थे, बहुत सारे जो बीजेपी का दामन थाम रहे थे, उन्हें बीजेपी का पटका पहनाकर स्वागत किया गया पार्टी में। और अब यहाँ पन्ना में भी आप देखिए विधायक की मौजूदगी में कई ऐसे चेहरे हैं जिन्होंने बीजेपी का दामन थामा है।
तो कांग्रेस झटका, लगातार झटका, झटके पर झटका। पन्ना विधायक की मौजूदगी में कई लोगों ने बीजेपी का दामन थाम लिया। ठीक लोकसभा चुनाव से पहले इस तरह के घट-, इस तरह के जो घटनाक्रम है, सियासी घटनाक्रम, वो लगातार सामने आ रहे हैं।
brijmohan yadav जी जो कांग्रेस के एक बड़े कद्दावर नेता रहे हैं और इस क्षेत्र के बड़े प्रभावी नेता रहे हैं हमारे पहाड़ी खेरा लाइन के, और पहले जनपद में भी उन्होंने प्रतिनिधित्व किया है। दावेदारी भी कांग्रेस में विधानसभा के प्रत्याशी के रूप में उन्होंने कई बार की है, लेकिन वो अब पार्टी की रीति नीति और विकास कार्यों से प्रभावित होकर हमारे दल में शामिल हुए हैं।
तो वहीं दिल्ली पुलिस ने digvijay singh को रिहा कर दिया है। ईवीएम को लेकर कांग्रेस के प्रदर्शन को लेकर पुलिस ने digvijay singh को हिरासत में लिया था।
पार्लियामेंट थाने में उन्हें बिठा दिया गया था। ये ईवीएम को लेकर लगातार वो हमलावर हैं और इसी को लेकर दिल्ली, अ, में वो प्रदर्शन कर रहे थे। उस दौरान उन्हें हिरासत में, अ, लिया गया था, अब रिहा कर दिया गया है।
तो digvijay singh ईवीएम को लेकर प्रदर्शन कर रहे थे, जिसके बाद उन्हें हिरासत में लिया गया और अब फिलहाल उन्हें रिहा कर दिया गया है।
और वहीं दिल्ली में digvijay singh की गिरफ्तारी पर bd sharma ने, अ, तंज कसा है।
bd sharma ने कहा कि मीडिया में बने रहने के लिए digvijay singh ईवीएम का राग अलापते रहते हैं।
में आने के लिए, गांधी परिवार के नजदीक जाने के लिए वो लगातार अनर्गल इस प्रकार के प्रयास वो करते हैं, बयान देते हैं, आरोप प्रत्यारोप करते हैं। तो इसलिए देश के अंदर कानून अपना काम कर रहा है। तो आज जो मुझे बता रहे हैं कि जो उस पर उनकी जो गिरफ्तारी दिल्ली पुलिस ने की है, तो दिल्ली पुलिस कानून व्यवस्था को बनाने के लिए जो आवश्यक हुआ वो कदम उठा रही हो।
विकसित भारत विकसित छत्तीसगढ़ समारोह का आयोजन किया जाएगा, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शामिल होंगे।
वे वर्चुअली इस कार्यक्रम का हिस्सा बनेंगे। चौंतीस हजार चार सौ करोड़ की योजनाओं की सौगात भी इस दिन मिलेगी। विकसित भारत विकसित छत्तीसगढ़ समारोह चौंतीस हजार करोड़ से ज्यादा की अलग-अलग योजनाओं की आधारशिला रखेंगे, उद्घाटन करेंगे। इसमें रोड है, रेल है, कोल है, पावर है, सोलर एनर्जी है।
बिल्कुल, और एनटीपीसी के Lara super thermal power project stage one का उद्घाटन और Lara super thermal power project stage two की आधारशिला भी रखेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। पीएम मोदी 24 फरवरी को दोपहर साढ़े बारह बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जुड़ेंगे। उज्जैन में 23 और 24 फरवरी को सीएम डॉक्टर मोहन यादव के बेटे वैभव यादव की शादी समारोह का आयोजन होगा,
तेईस फरवरी को उज्जैन के अथर्व होटल में कार्यक्रम होना है। इसके बाद चौबीस फरवरी को राजस्थान के पुष्कर के एक रिसोर्ट में शादी होगी,
जिसमें राजस्थान के सीएम भजनलाल समेत कई बड़े नेता भी शामिल होंगे।
रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के सीएमडी मुकेश अंबानी के बेटे अनंत अंबानी की शादी की तैयारियाँ जोर शोर से चल रही हैं।
इसी सिलसिले में फिल्म स्टार शाहरुख जामनगर की रिलायंस टाउनशिप में रिहर्सल करने पहुँचे थे। शाहरुख खान ने प्री वेडिंग इवेंट की तैयारियों के लिए जामनगर में रिहर्सल किया।
और इसके बाद शाहरुख जामनगर से वापस मुंबई लौट गए।
तो रिलायंस टाउनशिप में प्री वेडिंग को लेकर तैयारियाँ चल रही हैं। एक रात जामनगर में ही शाहरुख खान रुके थे। शाहरुख खान की परफॉर्मेंस भी हो सकती है। हालाँकि प्री वेडिंग के समय में कुछ आइडियाज भी शाहरुख की तरफ से दिए जा सकते हैं, जिसके लिए वो एक दिन रुके भी जामनगर में ही, रिहर्सल्स के लिए वो रुके थे। जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में भयंकर एवलांच आने से हड़कंप मच गया।
इस एवलांच की चपेट में कई स्कीयर आ गए, एक की मौत हो गई है और माना यह जा रहा है कि कुछ और लोग भी, तब ऐसा माना जा रहा है कि तीन लोग और फंसे हो सकते हैं।
गुलमर्ग में एवलांच आने से हड़कंप मच गया और एवलांच की चपेट में कई स्कीयर्स आ गए हैं। एवलांच की चपेट में आने से एक की मौत भी हो गई है, कई के फंसे होने की आशंका जताई जा रही है। ये तस्वीर आप देखिए, काफी ज्यादा यहाँ पर भारी बर्फबारी तो दूसरी तरफ एवलांच। और चलिए इसी के साथ बुलेटिन में फिलहाल इतना ही।
नमस्कार।